कि दूसरी responsibility court की यह है कि जहां ये देखे जैसे नौधी का case है या ये शिवकुमार का case है या खालिद सैफी का case है कि जहां ये देखे कि भी पहला तो आपने विल्खुल बेव बुन्याद अरेस्ट कर लिया जूटा अरेस्ट कर लिया या इसका case है जो नड़की दिशारवी पूल किट में तो कोई उफेंस ही नहीं, वो तो, it's a case which is fit for quashing the FIR itself, it's a case eminently suited for quashing the FIR, इसी तरह से ये तो case कैरवान के खिलाफ रिजिस्टर किया गया है, कि आपने ये बोल दिया, कि उस नवरीत जो farmer था, उसको गोली मारी गई, आपने खुद आई विट्मिस का कोट करके ये लिख दिया, और ये offense है, इस पर FIR रिजिस्टर कर लिया, this case is also fit for quashing, इसमें कोई offense नहीं है, ये report करना, और ये कहना कि ये इस edition है वगएरा वगएरा, तो बिलकुल text book classic cases है quashing के, और normally जब कोट ये देखता है, चाहे वो bail की proceeding में देखे, चाहे वो discharge की proceeding में देखे, चाहे वो trial की proceeding में देखे, जब कोट को ये दिख रहा है, कि ये case जूटा बनाया गया है, मेलाफ आइडी बनाया गया है, और इस जनी को torture किया गया है police custody में, तो कोट की responsibility है, कि उन police officers को ढूंड के dundit करें, identify करके dundit करें, और ये जो police officers जिन्होंने खालिज सेफी का torture किया, या इसका नोदीब का torture किया, या शिव कुमार का torture किया, कि इनको तुरंट identify करके, इनका तुरंट prosecution कराके, इनको सक्ट से सक्ट सजा देनी चाहिए, जब 4-6-10 लोग police officers को ऐसे सजा मिलेगी, तब police का रवया ये बदलेगा, आज उनको लगता है, कि हम कुछ भी कर लें, कितना भी जूटा case बना दें, fabricate कर लें evidence, भीमा कोरे गाउ में इन लोगों के computer में, evidence plant किया गया, ये अमेरिका की agency के report आई है, कि इनके computer में evidence plant किया गया, जिसके आदाग पर इनको arrest किया गया, police भी plant किया, ऐसे case में इन लोगों को identify करके, इनका prosecution होना चाहिए, कुछ लोगों का होगा, तक फिर ये बंद हो जाएगा, नहीं तो उनको लगता है, कि हमारे लिए तो कोई risk हाई नहीं, कुछ भी कर दो, जूटा case बना दो, market आई कर दो, torture कर लो, कुछ भी कर दो, हमें कुछ नहीं जब तक उनको, जब तक ये impunity की feeling नहीं तोड़ी जाती और उसको तोड़ने के लिए ये जरूरी है, और courts का right भी है, उनकी duty भी है, कि इस impunity को तोड़ें, और उसको तोड़ने के लिए इन officers को identify करके, उनको सक्षे सक्षे सजा होनी चाहिए, इनको आप fortunately, आप हम लोग दे जब कार की बेल हुई, उस दिन दिशारवी की बेल हुई, अब मुझे पूरा विश्वास है कि शिप कुमार की भी बेल हो जाएगी, लेकिन इसके आगे जाने की जड़वत है, इन police officers को identify करकरके, ढूंड ढूंड के, identify करके, एक को भी नहीं छोड़ना चाहिए, इन सब को पकड़ पकड़ के, जेल के सलाखों में सडाने की जरुवत है, जिन लोगों ने इस तरह के जूटे case पनाया है, और इसलिए, I hope कि next step, बेल के अलावा, या discharge या equitable के अलावा, जुडिशरी का next step ये होगा, होना चाहिए, और शायद होगा भी, कि इन officers को identify करके, इनको punish किया जाएगा, और देखिए, इस देश में इतना जबरदस्त, fascist assault हो रहा है, हर तरह से democratic values, democratic institutions को crush करने की कोशिच करी जा रही है, लेकिन इसके बावजूद, कितने सारे लोग खड़े हुए हैं, journalists करे हुए हैं, activists करे हुए हैं, farmers करे हुए हैं, students करे हुए हैं, बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है, इतना देखिए, जो आज इस देश में चल रहा है, वो कानून का राज तो कहा नहीं जा सकता, आज तो बिलकुल उल्टा चल वहा है, जो दंगई हैं, जो criminals है जो हिंसा करते हैं। जो सोचल मीडिया पर गाले के लौज करते हैं उनको खुड़ी छूट दी गई है। और जो लोग नियाय के लिए दूसरों के हख के लिए अपने हग के लिए दूसरों के हख के लिए अपनी अवाज उठा रहे हैं सरकार के खिलाफ उनको जूटे केस में फसा कर अरेस्ट करके टॉर्चर करके हर तरह से प्रताजित किया जा रहा है और इसमें हम देखते हैं कि यह जो पुलीस एजनसेज हैं चाहे दिल्ली पुलीस हो चाहे एनाईय हो चाहे इंफोर्स्मेंट डिरेक्टरेट हो यह सरकार के हाथ में बिल्कुल कटपुतली बन गए है और सिर्फ कटपुतली ही नहीं मतलब यह लोग मुझे तो याद आता है जो पचास के दशक में 1950 के दशक में जस्टिस एन मुला ने अलाबा आइकोर्ट में बैटे होए बोला था कि यूपी की पुलीस इस दे लार्जेस्ट ओर्गनाइजड क्रिमिनल गैंग इन दिस कंट्री वो बात आज हंडरेट परसेंट ट्रू है और सिर्फ यूपी की पुलीस के लिए नहीं है दिली पुलीस एना ये ये सब इस देश के बड़े बड़े ओर्गनाइजड क्रिमिनल गैंग बन गए हैं जो की रूल अफ लाव के तो धज्जिया उड़ा रहे हैं और दिली पुलीस का जो हम लोगों ने रवया देखा चाहे वो जेन्यू वाले इंसिडेंट में चाहे वो जामिया के इंसिडेंट में चाहे वो दिली राइट्स में चाहे वो किसान आंदोलन के प्रोटेस्ट में कि पुलीस ही हिंसा करती है करवाती है हिंसा करने वाले लोगों को प्रोटसाहन देती है JNU में पुलीस के पूरे संरक्षन में गुंडों को घुजाए गया पूरे संरक्षन में गुंडों को बाहर निकाला गया जब वह मार पीट करा है लाइबरवी में जाकर सीसी टीवी कैमरे तोर-तोर कर स्टूड़न्स को वहां टीटा और दिल्ली राइट्स में भी कितने वीडियोज आ चुके हैं कि दिल्ली पुलीस के अफसर जो है जमीन में पड़े हुए लोग जो बहुत बुरी तरह से गायल है उनको पीट रहे हैं और कहा रहे हैं कि तुम जैश्री गाम बोलो और ये बोलो वो बोलो उनमें से एक लड़का मर भी गया सीजी टीवी कैमरे तोड़े गए पुलीस के दार जिससे कि वो जो गुंडागर्दी कर रहे थे वो सामने ना पर और फिर जो लोग जिनों ने दंगे करवाए जिनके वीडियो हैं ये कहते हुए कि वह हम कानून व्यवस्था अपने हाथ में ले लेंगे कपिल विश्रा जैस अबी भी परसों ये कह रहा है कि मैं फिर से ये करूंगा तो और उल्टा जो लोग बिलकुल हैं साथनों तरीके से प्रोटेस्ट कर रहे थे चाहे वो सीए के खिलाफ चाहे वो आप किस ये जो फार्म लॉस के खिलाफ लोगों के खिलाफ जूटे केस बना बनाकर उनको अर को जो डेली प्रोटेस्स और एक वाटसाप ग्रूप पनाया गया प्रोटेस्स को हल्प करने के लिए तो बीकुल ठीक प्रोटेस्ट मंधा भाशन भी दिए थे और मैने देखा था कि कितना पीश्फुली हो रहे हैं कोई कोई ऑब्स्रक्शन नहीं हो रहा था रोड का और बाग में जो प्रोटेस हुए कोई अप्स्रक्शन नहीं था रोड का वो तो पुलीस ने पूरी रोड बन कर दी थी बहुत चाड़ी रोड थी थोड़े से उसमें एरिया में प्रोटेस हो रहे थे और वहां पर छोटे-छोटे बच्चों को समझधान पढ़ाया जा रहा था यूमन राइट्स के बाड़े में सिखाया जा रहा था बिल्कुल पीस्फुल तरीके से सब कुछ हो रहा था और जो एक वाटसाइप ग्रूप बना इन प्रोटेस को सपोर्ट करने के लिए हो कहते ह लोग सब इस कॉंस्पिरिसी में शामिल थे कि दिल्ली में दंगे करवाया था हम भारत के लोग एक और ग्रूप बना जिसका मकसद यह था कि हिंदोस्तान में लोगतंत्र को बचाया जा सके हमारे संविधान को बचाया जा सके उनके खिलाब केस बना रहे हैं कि आप लोग दंगे करवा रहे थे तो ऐसे केस में कोट्स का बहुत एहम रोल होता है देखे कोट्स जो हैं उनकी ड्यूटी है यह देखना कि इस देश में कानून का राज चले और जहां यह बिल्कुल साफ जाहे है साफ दिख रहा कि पुलीस का इंवेस्टिगेशन बिल्कुल बेमानी इस से मेलाफाइडी तरीके से जैसे की क्रिमिनल गैंग की तरह पुलीस ऑपरेट कर रही है कि जो और जो दंगई लोग थे जो हिंसक लोग थे उनके साथ मिलकर गैंग की तरह अपरेट कर रही है और जो उन्होंने वाइलेंस करी पुलीस ने जो उन्होंने अपराग किये उसकी जाच वो खुद करेंगे आज तक हो कहते हैं एक साल के बाद भी उन पुलिस आफिसर जिनका सब विडियो है कि इन बच्छों को जो जमीन में पढ़े हुए उनको पीट रहे हैं कहते हैं उनको इडेंटिफाइ नहीं करता हैं कहते हैं कि हम जेम्यू का कुछ में पता लगा पाँ जामिया का कुछ में पता लगा पाँ तो ऐसे सिचुएशन में कोट्स की ड्यूटी ये थी कि इस इंवस्टिगेशन को दिल्ली पुलिस के हाथ से लेकर और एक स्वतंत्र एसाइटी को दे दे देना चाहिए था वो दिल्ली हाई कोट कर सकता है सुप्रीम कोट भी कर सकता है और इनको सो मटो करना चाहिए था जब ये सब चीज़ें दिल्कुल रिट लार्ज हैं सब जगह दिख रही हैं एक्टम क्लियर है आस क्लियर आस दे लाइट तो हाई कोट और सुप्रीम कोट दोनों की ड्यूट करते हैं हर्ष मंदर ने केस भी फाइल किया कि कम से कम कपिल मिश्रा पर फाया तो रिजिस्टर कराई ये लेकिन वो नहीं करवाया गया और वो केस जो है जो पहले जज़ डील कर रहे थे जस्टिस मुटी था उनका ओवरनाइट रातो रात ट्रांसफर कर दिया गया पंजाब और फिर चीफ जस्टिस ने दिली हाई कोड के चीफ जस्टिस ने खुझ ले लिया और तब से वो केस जो ही होता जा रहा है उस केस में ही हाई कोड ये कह सकता था कहना चाहिए था ये इंवेस्टिगेशन तो बिलकुल बेमानी से हो रहा है और इसलिए ये इंवेस्टिगे दिल्ली पुलीस के हाथ में नहीं छोड़ा जा सकता। इसके लिए हम बिलकुल एक इंडिपेंडनेंट रसाइटी बनाएंगे जो हमारे कोड के मिग्राइए में काम करेगे। लेकिन वह नहीं किया गया। खबरों में बने रहने के लिए फोरम फोर को सब्सक्राइब करें और नौटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएंगे।